हेलो फेंड्स मैं अनामिका मेरी किचिन में आफ्सरी का श्वागत है फ्रेंड्स आज संडे है और आज हम संडे इस तेसा जटपट टिकन बनाने जा रहे हैं तो चलिए वीडियो को लाज़ तक देखिए बहुत ही मज़ा आएगा सबसे पहले हमने गैस पे कुकर रख लिया है कुकर को हमने गडम कर लिया है अब उसमें हम डालेंगे तेल तो यहां पे हम सर्चो का तेल यूज कर रहे हैं हमें एक किलो चिकन बनाना है तो हम यह डाल वाली कर्ची से चार कर्ची तेल डालेंगे यही मेजर सही होता है चिकन के लिए तो आपने देख लिया हमने यहां पे चार कर्ची तेल डाल दिया है गैस पे हम इसे अच्छे से गडम करेंगे यानि इसमें से स्मोकिंग जैसा फ्लेवर आना चाहिए उतना हमें गडम करना है तो आप देख सकते हैं अपने तेल से हलका हलका धूँआ जैसा आने लगा है राई का तेल हो तो उसे अच्छे से गडम करना बहुत ही ज़रूरी होता है इससे क्या होता है उसका करवा दूर हो जाता है और ये बड़ा सुन्दर टेश्ट देता है तेल अपना अच्छे से अब हम इसमें डालेंगे खड़ी लाइची यानि कि हमने चार खड़ी लाइची लिया है बड़ी वाली जिसे हमने तोड रखा है उसका मुझ खुल चुका है दो हम तालचिनी एश्टीक लिये हैं छे से साथ तेज पत्ती लिये हैं दस बाड़ा लॉम बाड़ा पंदर अपनी काली मिर्च है इससे चिकन बहुत ही टेश्टी बनता है तो अब हम इसे गड़म तेल में डालेंगे ध्यान रहे इस टाइम हमने फ्लेम स्लो कर दिया है नही फोड़न से चटरने की आवाज आने लगी है अब हम इसमें डालेंगे अपना कटा हुआ प्याज तो यहां पे हमने 8 प्याज को काट लिया है अब हम इस प्याज को चलाते हुए करीबन शाथ से आठ मिना तक भूएंगे यान रहे इस दीच हमें प्लेम स्लो करना है फाज क यहां पर भड़़ के चार चमत्स जिंजर गार्लिक का पेस्ट डालेंगे एक पाव के लिए एक चमत्स इन आफ होता है तो हम एक किलो बना रहे हैं तो चार चमत्स यूज कर रहे हैं अब हम प्याद के साथ इसे भी पांस मिनट तक अच्छी से ढूनेंगे बहुत अच्छी कुछ भूँ आने चाहिए प्याद लह सुन अद्रक से सब चक्षम भूनेंगे अब देख सकते हैं अपना प्याद लह सुन अद्रक अच्छी से भून चुका है अब हम इसमें कुछ पॉडर एस्पाइस एड करेंगे यहां पे हम दो चमच हल्दी डालेंगे सार चमच भनिया पॉडर और यह कलर वाली मिर्च थे तो हम छे चमच लाल मिर्च पॉडर डाल रहे हैं आप अपने तीखा के नुसार अर्जेस्ट कर लिजे अब हम मसाला को भी 3-4 गिनट तक चलाते हुए प्याद से साथ भून लेंगे इसनी बढ़िया अपनी ग्रेवी तयार हो रही है आप देखे दिये शीकन के लिए तो अब देख सकते हैं हमने प्याद के साथ अपना मसाला भून लिया है तेल छोड़ दिया है इस टेज पर हम डालेंगे चीकन तो यहां पर हमने एक किलो चीकन लिया है जिसे हमने दो लिया है अब हम इसे अपने मसाला में डाल देंगे अब हम चीकन को अच्छा से नियुक्स कर लेंगे हमें मसाले के साथ पांस मिनट तक घूलना है चीकन को बाद में हम इसका लेड लगा लेंगे अब हम इसमें स्वात के उसार नमक डालेंगे अब अपनी चीकन पानी चोड़ेगी उसी के साथ हम लिड लगा के इसे दस मिनट तक पकाएंगे अब देख सकते हैं कि इतना लिड लगाने जा रहे हैं तो चलिए हम इसका भटन लगा लेते हैं श्लो ख्लेम पे हमने एक भीसिल आने तक चीकन पका लिया है अब हम लेड को खुल के आपको दिखाते हैं आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां अपनी चीकन में तेल पै रही है यह अच्छे से पक चुकी है तो चड़ी हम एक बाड आपको मिक्स करके दिखा दे रहे हैं आप देख सकते हैं हमने अलड से पानी नहीं ढाता अपनी प्याज गल के छीकम के सीग मिचिपी इस तों कितने अचया से यानी की पाथ छुकी है अपनी छीकन बिलकुल पाथ चुकी है हमें इसे कुछ नहीं करना है आप सर्थ करके इन्चौई करना है तो चलिए हम गई इसको आफ कर लेते हैं और दस मिनट बाद सर्व करके आपको दिखाते हैं चलिए चिकन प्लेटिंग कर लेते हैं तो हम आपको चिकन दिखा दे रहे हैं देखिए कितनी बढ़ियां अपनी संडे इस्पिसल चिकन बनके तयार हुई है तो फ्रेम्स आपने देख लियां संडे इस्पिसल चिकन बनके कैसे तयार हो गया खाने में तो यह बहुत ही लगता है तो आप ही बनाएए और मेरी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए भन्यवाद